Hello dear students, hope you are doing great काफी समय बीद गया लेकिन आपकी परिसानी अभी तक कम नहीं हुई B8 के संदर में 1st year promotion और 2nd year exam date confirmation क्या है चलिए जान लेते हैं Before starting I request you that कि इस वीडियो को बिल्कुल भी skip ना करें ताकि सबसे महत्वून पॉइंट जो है वह आपसे miss ना हो पाए जैसा की हम जानते हैं 28 अगस को सुप्रिम कोड के final decision से University Grand Commission द्वारा final year exam conduct कराने का रास्ता साफ हो गया इसी के संदर में UP के कई बिश्म बिद्याले द्वारा B8 final year का भी प्रस्ताबित परिक्षा कारिक्रम जारी कर दिया गया है kindly attention please CSJMU कानपूर इनिवस्टी द्वारा भी लगवग एमेर सहीद कई अबसेस बारसिक परिक्षा कारिक्रम गोसित कर दिये गए है B8 का most awaited B8 second year का exam schedule जारी होना है विस्वर सुत्रों से ग्यात हुआ है कि ये परिक्षा September last year most probably October में ही होगी क्योंकि रूटीन परिक्षाओं के पस्चाथ ही प्रतिवर्स B8 बारसिक परिक्षा कारिक्रम जारी होता है दूसरी तरफ आपको जानकारी होगी कि सुप्रीम कोड का ये भी decision आया था कि अगर राज्ये चाहे तो वो first year के भी exam conduct करा सकता है लेकिन आपको घबराने की कोई आवशक्ता नहीं है क्योंकि UP के कई बिश्म बिद्यालो द्वारा B8 first year की प्रमोशन प्रक्रिया जारी हो गई है B8 second year के भी funds fill होने शुरू हो गए है ये दोनों condition में होंगे चाहे प्रमोशन हो या परिक्षा हो बिल्कुल भी आपको चिंता करने की आवशक्ता नहीं है क्योंकि बिश्म सुत्रों से ग्यात हुआ है कि CSJMU की स्थगित B8 first year exams अब नहीं होंगे चातर प्रमोट कर दिये जाएंगे और साथ ही उनका practical exam भी नहीं होगा ओके ध्यान दीजेगा लास्ट में मैं ये कहना चाहूंगी कि मैंने जो आपको confirm बताया ये आज तक की ख़बर है ओके अकल इसमें क्या होता है इसके regarding अगर कोई new update आती है तो वो भी इस ख़बर आपको सबसे पहले मिलेगी लेकिन इसके लिए आपको इस channel को regularly visit करते रहना होगा thanks to all, thanks to everyone